सो यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे कि चैप्टर थ्री हमारा स्टार्ट हो रहा है कंप्यूटर में। तो उसमें हमको चैप्टर थ्री एक्चुअल में है क्या और हमको इसमें क्या क्या इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिनको पढ़ना है और जिनको अच्छी तरीके से समझना है, ठीक है। कंप्यूटर नेटवर्क सबसे पहले चैप्टर थ्री आपका है, उसका नेम है, ठीक है, कंप्यूटर नेटवर्क, ठीक। चैप्टर फर्स्ट थ्री के और सेकंड के लिए आप प्लेलिस्ट को चेक करो। सबसे पहले देख लेते हैं इस टॉप इस चैप्टर में क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो सबसे पहला तो हमारा इसका परिचय हो जाएगा, मीन इंट्रोडक्शन, एक्चुअल में होता क्या है कंप्यूटर नेटवर्क, नेटवर्किंग के लाभ इसमें हमको पढ़ना है। उसके बाद पढ़ना है हमको नेटवर्किंग की आवश्यकता क्यों पड़ी, नेटवर्किंग की आवश्यकता एवं उसके क्या-क्या अनुप्रयोग हैं, कंप्यूटर नेटवर्क के क्या-क्या अवयव हैं, इनके बारे में हमको पढ़ना है। उसके बाद कंप्यूटर नेटवर्क कितने प्रकार का है उसके बारे में हमको पढ़ना है। नेटवर्क के जो टोपोलॉजी है उनके बारे में पढ़ना है। नेटवर्क का वर्गीकरण कितने भागों में वर्गीकरण किया गया है, वर्गीकृत किया गया है, उसको पढ़ना है। नेटवर्किंग युक्तियों के बारे में पढ़ना है। O S I reference model, ठीक है। तो ये जो O S I reference model है ये वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। अभी से मैं टॉपिक्स को भी बताते चल रहा हूँ क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं इंपॉर्टेंट है। तो ये सबसे ज़्यादा most important O S I model है, ठीक है। उसके अलावा भी ये सब टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं। तो चलो सबसे पहले जो टॉपिक है हमारा वो है कंप्यूटर नेटवर्क के बारे में। सबसे पहले तो चैप्टर ये है कंप्यूटर नेटवर्क। तो आइए देख लेते हैं कि एक्चुअल में कंप्यूटर नेटवर्क होता क्या है। यहाँ पे देखो सबसे पहले आपको एक दिख रहा होगा, एक स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, स्ट्रक्चर में चित्र दिख रहा होगा। उसमें देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कंप्यूटर क, कंप्यूटर ख और कंप्यूटर ग, ठीक है। तो देखो और कंप्यूटर घ। अब देखिए ये सब क्या है, ये सब कंप्यूटर आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है। ये सब कंप्यूटर आपस में जुड़े हुए हैं, ये अलग-अलग नए-नए कंप्यूटर्स हैं वो आपस में जुड़े हैं। इधर इससे ये तीन कंप्यूटर जुड़ा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे ये तीन कंप्यूटर आपस में जुड़े हुए हैं, इसके द्वारा चार कंप्यूटर। अब ये सब जो हैं वो आपस में इन कंप्यूटर से जुड़े हुए हैं, ये कंप्यूटर आपस में इन कंप्यूटर के थ्रू जुड़े हुए हैं। तो ये आपस में चारों तरफ कंप्यूटर आपस में जुड़े हुए हैं। तो ये जुड़ने जुड़े कैसे हैं, एक नेटवर्क के थ्रू जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो देखो कंप्यूटर नेटवर्क यही होता है कि देखो हमारे अगल-बगल या फिर हमारे आसपास में जो भी कंप्यूटर होते हैं उनसे जुड़ा होता है, और जुड़ने के कारण आपस में एक नेटवर्क बना लेते हैं जिसे हम कंप्यूटर नेटवर्क कहते हैं। ये अपने लैंग्वेज हो गया, ठीक है। अभी बुक के लैंग्वेज में हम समझेंगे तो ज़्यादा अच्छी तरीके से हम समझ पाएंगे कि एक्चुअल में होता क्या है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो, कंप्यूटर नेटवर्क से हमारा तात्पर्य आसपास या दूर रखे हुए कंप्यूटरों को इस प्रकार जोड़ने से है कि उसमें से प्रत्येक कंप्यूटर किसी दूसरे कंप्यूटर के साथ स्वतंत्र रूप से संपर्क बनाकर सूचनाओं या संदेशों का आदान प्रदान कर सके और एक दूसरे के साधनों तथा सुविधाओं को शेयर कर सके। कंप्यूटर नेटवर्क एक से अधिक कंप्यूटर को संचार माध्यम द्वारा इस प्रकार जोड़ते हैं कि वो अपना संदेश दूसरों को भेज सकें तथा उनसे प्राप्त भी कर सकें, जैसे आपको यहाँ पे दिखाया गया है कंप्यूटरों का, ठीक है। तो कंप्यूटर नेटवर्क एक्चुअल में इस प्रकार होते हैं, जैसे ये कंप्यूटर अपना जो है डेटा यहाँ पे सेंड कर दे इस कंप्यूटर को ईजिली, इस कंप्यूटर पे जो भी बैठा हुआ है वो इस वाले कंप्यूटर का जो डेटा है वो आसानी से देख ले। तो यही हमारा कंप्यूटर नेटवर्क हो जाता है, ठीक है। आप डिफिनेशन भी समझ गए होंगे, बुक के लैंग्वेज में आपको समझाया गया है डिफिनेशन, अपने लैंग्वेज में भी आप समझ सकते हो, बुक के लैंग्वेज में भी समझ सकते हो, जैसा आपको अच्छा लगे उस लैंग्वेज में आप समझो, ठीक है। तो देखो, कंप्यूटर नेटवर्क ओवरऑल यही होता है कि नेटवर्क का वह समूह, कंप्यूटर का वह समूह जिसमें एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर से आसानी से कम्युनिकेट्स कर सके, आसानी से डेटा को साझा कर सके, आसानी से कोई भी कार्य कर सके, ठीक है। जैसे मैं यहाँ से बैठ करके किसी अदर लोकेशन की डाटा को ले पा रहा हूँ, तो किसके थ्रू ले पा रहा हूँ, नेटवर्क के थ्रू ही ले पा रहा हूँ। तो ये हमारा कंप्यूटर नेटवर्क कहलाता है। ये भी बहुत सारे इसमें टाइप्स हैं जिसमें आप पढ़ोगे तो और ज़्यादा एक्सप्लोर करोगे, ठीक है। तो आगे है कंप्यूटर नेटवर्क में जुड़े हुए जो कंप्यूटर होते हैं उनकी विशेषता के आधार पर उनको दो रूपों में, दो भागों में डिवाइड किया गया है। तो कंप्यूटर नेटवर्क को टू टाइप्स में डिवाइडेड किया गया है। पहला है हमारा होमोजीनियस नेटवर्क, ठीक है, जिसको बोलते हैं हिंदी में सजातीय नेटवर्क, एंड दूसरा है हमारा विजातीय नेटवर्क। सबसे पहले देखते हैं सजातीय नेटवर्क क्या होता है। तो देखो, जो सजातीय नेटवर्क जो होता है समान कॉन्फ़िगरेशन तथा प्रोटोकॉल वाले कंप्यूटरों से मिलकर बना होता है। उदाहरण के लिए जैसे लैन एक प्रकार का सजातीय नेटवर्क है। तो देखो, सजातीय नेटवर्क एक्चुअल में होता क्या है, इसमें सजातीय नेटवर्क में हमारे कंप्यूटरों जो होते हैं वो सेम टाइप के कॉन्फ़िगरेशन होता है, उसमें सेम टाइप के प्रोटोकॉल यूज़ किए जाते हैं। तो वे कंप्यूटर्स या फिर वे नेटवर्क जिनमें सेम टाइप के कॉन्फ़िगरेशन तथा सेम टाइप के प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है, सजातीय नेटवर्क कहलाते हैं। एग्जाम्पल के लिए LAN, LAN mean local area network. Second one is विजातीय नेटवर्क। तो विजातीय नेटवर्क को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? हेट्रोजीनियस नेटवर्क। विजातीय नेटवर्क भिन्न भिन्न ऑपरेटिंग सिस्टम तथा प्रोटोकॉल वाले कंप्यूटरों से मिलकर बना होता है। उदाहरण के लिए वैन। वैन क्या है? वाइड एरिया नेटवर्क। तो देखो, सजातीय नेटवर्क और विजातीय नेटवर्क में मेन डिफरेंस, जो कॉमन डिफरेंस है, यह है कि सजातीय नेटवर्क जो होते हैं, होमोजीनियस नेटवर्क, उनमें सेम कॉन्फ़िगरेशन होता है, सेम प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है। और जो विजातीय नेटवर्क होते हैं, मतलब हेट्रोजीनियस नेटवर्क, इसमें डिफरेंट टाइप के ऑपरेटिंग सिस्टम, डिफरेंट टाइप के अलग-अलग प्रोटोकॉल के वाले जो कंप्यूटर होते हैं, उनको आपस में मिला करके बनाया गया नेटवर्क होता है। ठीक है, तो वह नेटवर्क जिसमें सेम टाइप के कॉन्फ़िगरेशन वाले, ऑपरेटिंग सिस्टम वाले तथा प्रोटोकॉल वाले कंप्यूटर होते हैं, वे सजातीय नेटवर्क कहलाते हैं। और जो अलग-अलग टाइप्स के ऑपरेटिंग सिस्टम वाले कंप्यूटर होते हैं, प्रोटोकॉल वाले कंप्यूटर होते हैं, वो विजातीय नेटवर्क होते हैं। सजातीय का एग्जाम्पल है लोकल एरिया नेटवर्क, जिसको हम लोग शॉर्ट भाषा में लैन कहते हैं, और वैन है वाइड एरिया नेटवर्क विजातीय का। आगे इसके बारे में और डिटेल्स में पढ़ेंगे तो हमें क्लियर हो जाएगा। तो आज हमने पढ़ा कंप्यूटर नेटवर्क एक्चुअल में होता क्या है। ठीक है, चैप्टर आपका थर्ड है और चैप्टर थर्ड का नाम ही है कंप्यूटर नेटवर्क। तो सबसे पहले हमने इसके परिचय के बारे में ओवरऑल थोड़ा बहुत डिटेल देखा है। आगे आपको सेकेंड लेक्चर में और भी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो कंप्यूटर नेटवर्क एक्चुअल में होता क्या है? कंप्यूटर नेटवर्क कंप्यूटरों का वह समूह होता है जिसमें एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर को कोई भी इंफॉर्मेशन आसानी से सिंपली भेज दे, दूसरा कंप्यूटर फर्स्ट वाले कंप्यूटर को एक्सेस कर सके, उसको डेटा सेंड कर सके, फीडबैक दे सके। तो टोटल एक से अधिक कंप्यूटरों का ये जो आपस में कम्युनिकेट हो रहा है, संचार हो रहा है, डाटा का शेयरिंग हो रहा है, वही हमारा कंप्यूटर नेटवर्क कहलाता है। टू टाइप्स का होता है। पहला कौन है? सजातीय नेटवर्क, सेकेंड वन इज विजातीय नेटवर्क। सजातीय नेटवर्क में सेम टाइप के कंप्यूटर्स होते हैं एंड विजातीय नेटवर्क में डिफरेंट टाइप के कंप्यूटर्स का समूह होता है। ठीक है, ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। एंड लेक्चर सेकेंड आपको नेक्स्ट डे चैनल पर अपलोड हो जाएगा, तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा जिससे आप मिस ना कर पाओ। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।